नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल Agristudy पे। दोस्तों, आप में से बहुत से लोग KRIBHCO agt के अप्लाई कर चुके हैं और प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर चुके हैं। एग्जाम बहुत ही जल्द होने वाला है। iffco के जैसा ही एक सिमिलर जॉब है KRIBHCO Field Representative Trainee. KRIBHCO यानी कि कृषक भारती कोऑपरेटिव और उनका फील्ड रिप्रेजेंटेटिव ट्रेनी का रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन हर साल रिलीज़ करता है। इस साल का नोटिफिकेशन फिलहाल अभी तक नहीं आया है। इस जॉब के बारे में पूरा जानकारी इस वीडियो में हम ले लेंगे, कितना आपका सैलरी होगा, क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। आपके पास चार साल की bsc agriculture degree होना चाहिए, मिनिमम 65% मार्क्स आपके पास होना चाहिए और इक्विवेलेंट सीजीपीए होना चाहिए, मतलब 65% मार्क्स होना चाहिए या फिर 65% के इक्विवेलेंट सीजीपीए आपके पास होना चाहिए। क्योंकि इन लोगों का काम स्टेट टू स्टेट होता है तो आपको जो रीजनल लैंग्वेज है वो लिखना, पढ़ना और बोलना आना चाहिए और ये स्टेट के लिए अप्लाइड होता है। Knowledge of the regional language is must for the applied state. इसके बाद हम बात कर लेते हैं हॉर्टिकल्चर वाले, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले इसके लिए एलिजिबल है क्या? इसके लिए एलिजिबल नहीं है, केवल bsc agriculture के स्टूडेंट्स इसके लिए एलिजिबल होंगे। अब हम बात कर लेते हैं एज लिमिट की। KRIBHCO Field Representative Trainee के लिए आपका मैक्सिमम एज 23 इयर्स होना चाहिए। 23 ईयर्स से ज़्यादा आपका एज होगा तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाएंगे। S C, S T, O B C किसी भी तरह के कोई भी एज रिलैक्सेशन प्रोवाइड नहीं किया जाता है। आपके एक मैक्सिमम एज 23 इयर्स होना चाहिए। अब हम बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की, आपका सैलरी कितना रहेगा। इस जॉब का पे स्केल है 34,000 से 76,000, यानी कि मिनिमम 34,000 मिलेगा, मैक्सिमम 76,000 मंथली आपको दिया जाएगा। इसके साथ आपको कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी प्रोवाइड किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर की, कैसे सिलेक्शन किया जाता है। जनरली दो पार्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट किया जाता है, एक रिटन एग्जामिनेशन होता है और उसके बाद एक इंटरव्यू होता है और सिलेक्ट किया जाता है। रिटन एग्जामिनेशन का एग्ज़ाम पैटर्न कैसा होता है इसके बारे में हम चर्चा करते हैं। टोटल 100 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है। 100 मार्क्स में 100 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इनमें से जनरल एग्रीकल्चर में 70 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बाकी के 30 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं reasoning, quantitative aptitude, general knowledge और कंप्यूटर एप्लीकेशन से। इनमें से जनरल एग्रीकल्चर आपका सब्जेक्ट टेस्ट देखा जाता है, आपका सब्जेक्ट में कितना नॉलेज है और बाकी सारे में आपका कितना रीजनिंग एबिलिटी है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड करने का एबिलिटी है और आप कितना करंट अफेयर्स फॉलो करते हैं, ये सब देखा जाता है। और एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है। अब हम बात करते हैं पोस्ट्स के बारे में। iffco के तरह ही KRIBHCO भी अपना पोस्ट के नंबर है वो कभी बताता नहीं है, लेकिन एज्यूम किया जाता है कि 2019 में टोटल 50 के आसपास पोस्ट रिक्रूटमेंट हुआ था। तो आप एक एजम्पशन लगा सकते हैं 2020 में फ़िलहाल अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया है, अगर आता है तो इसके आसपास ही वैकेंसी आएगा। अब हम बात कर लेते हैं आपके कुछ क्वेश्चंस की जो आप हर वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछते हैं और इसमें भी पूछेंगे, मुझे पक्का यकीन है सेम क्वेश्चंस कि इसमें कोई एज रिलैक्सेशन होगा या नहीं। नहीं, जो नोटिफिकेशन 2019 में आया था उसी के हिसाब से इसमें कोई भी age relaxation S C S T O B C के लिए नहीं है। नंबर टू में जो क्वेश्चन है, BSc agriculture engineering, BSc horticulture, BSc food science graduate apply कर सकते हैं क्या? नहीं, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था उसके हिसाब से चार साल की बैचलर डिग्री और bsc agriculture में 65% मार्क्स होना आवश्यक है और इक्विवेलेंट सीजीपीए होना चाहिए, तब भी आप अप्लाई कर पाएंगे। इसका मतलब है बाकी सारे स्ट्रीम्स के स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। नंबर थ्री पे जो क्वेश्चंस आप लोग हर वक्त पूछते हैं, प्राइवेट एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं या नहीं? प्राइवेट एग्रीकल्चर वाले स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं अगर उनका जो इंस्टीट्यूट है वो कोई स्टेट और यूजीसी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से रिकॉग्नाइज्ड है। इसका मतलब उनका इंस्टीट्यूट अगर यूजीसी से मान्यता प्राप्त है तो वो लोग अप्लाई कर पाएंगे। इसके लिए आईसीआर का एफिलिएशन ज़रूरी नहीं है। आखिर जो क्वेश्चन है, फाइनल ईयर के bsc agriculture स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं? 2019 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के हिसाब से फाइनल ईयर के स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास एक वैलिड डिग्री होना चाहिए अप्लाई करने के लिए, तो फाइनल ईयर के स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, आपका इन्फॉर्मेशन आपको गैदर हो चुका है, तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करके हमारे साथ जुड़े रहिए।